नमस्कार दोस्तों, मेरे चैनल fitness daily fit पर आपका दिल से स्वागत है। हम सभी को जानने की इच्छा होती है कि हमारे शरीर के लिए नॉर्मल शुगर लेवल कितना होना चाहिए, खाली पेट शुगर लेवल कितना होना चाहिए, खाना खाने के बाद कितना होना चाहिए, इंसुलिन का डोज कब और कैसे लेना चाहिए, वो कौन से फल हैं जो डायबिटिक डाइट प्लान में आते हैं। आज मैं इन सब प्रश्नों के जवाब बड़ी ही आसान भाषा में दूंगा, इसलिए वीडियो को अंत तक देखिएगा। आगे बढ़ने से पहले दोस्तों, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर घंटी को दबाना मत भूलिएगा, क्योंकि मैं डायबिटीज़ से जुड़ी लेटेस्ट जानकारी और अन्य हेल्थ से जुड़ी जानकारी आप सबके लिए रोज लाता रहता हूं। दोस्तों, हमारे शरीर के अंदर ब्लड में एक निश्चित मात्रा में ही शुगर यानी ग्लूकोज का होना बहुत आवश्यक है। खून में मौजूद ग्लूकोज शरीर में ऊर्जा प्रदान करने के लिए मुख्य रूप से जिम्मेदार होता है। ब्लड शुगर की कमी या अधिक मात्रा दोनों परिस्थितियों में यह हमारे शरीर के लिए गंभीर समस्या है। हम जान लेते हैं कि एक स्वस्थ व्यक्ति का ब्लड शुगर लेवल कितना होना चाहिए। नॉर्मल कंडीशन में ब्लड शुगर लेवल चार से छह मिलीमोल प्रति लीटर या यूं कहें कि सत्तर से सौ मिलीग्राम प्रति डेसीलीटर के बीच अवश्य होना चाहिए। वहीं अगर फास्टिंग या खाना खाने से पहले की बात करें तो सत्तर से एक सौ तीस मिलीग्राम प्रति डेसीलीटर होना चाहिए और खाने के दो घंटे बाद एक सौ अस्सी मिलीग्राम प्रति डेसीलीटर से कम होना चाहिए। और अगर बात करें रात को सोने से पहले शुगर लेवल की तो नब्बे से एक सौ पचास मिलीग्राम प्रति डेसीलीटर के बीच होना चाहिए। तो चलिए अब हम जान लेते हैं कि इंसुलिन का क्या कार्य है और यह कैसे हमारे ब्लड शुगर लेवल को नियंत्रित करने में अहम भूमिका निभाता है। कार्बोहाइड्रेट और वसा ये दो तत्व ऊर्जा देने वाले तत्व हैं जो हमारे भोजन में होता है। हम जब कार्बोहाइड्रेट और वसा युक्त भोजन खाते हैं तो आमाशय के अंदर यह ग्लूकोज में परिवर्तित हो जाता है। इस ग्लूकोज रूपी ऊर्जा को हमारे शरीर के अंदर उपस्थित लाखों कोशिकाओं को पहुंचाना होता है, जिससे कि हमारा शरीर सही ढंग से कार्य कर सके। और यह महत्वपूर्ण काम तभी संभव है जब हमारा अग्न्याशय सही मात्रा में इंसुलिन का उत्पादन करे। इंसुलिन वही हार्मोन है जो हमारे शरीर के अंदर कार्बोहाइड्रेट को पचाने का काम करता है। बिना इंसुलिन के ग्लूकोज हमारे कोशिकाओं के अंदर नहीं पहुंच सकता और यह ग्लूकोज हमारे ब्लड में इकट्ठा होने लगता है। इस स्थिति में व्यक्ति के अंदर ऊर्जा का प्रवाह रुक जाता है और वह कमज़ोर दिखने लगता है और धीरे धीरे व्यक्ति डायबिटीज़ से पीड़ित हो जाता है। तो फल किसे खाने की इच्छा नहीं होती? छह ऐसे फल बताऊंगा जो डायबिटीज़ के रोगी अपने आहार में शामिल कर सकते हैं। ये फल आप बेफिक्र होकर खा सकते हैं क्योंकि इन फलों का ग्लूकोज इंडेक्स बहुत ही कम होता है। सबसे पहले नंबर पर सेब आता है। यह डायबिटीज में अवश्य खाना चाहिए। यह टाइप टू डायबिटीज़ से बचाए रखता है और इसमें पाए जाने वाले एंटीऑक्सीडेंट हमारे ब्लड के कोलेस्ट्रॉल लेवल को कम करता है। सेब का जी आई बहुत ही कम होता है, तो सेब को बिना कोई कंफ्यूजन के बेफिक्र होकर खाएं।
डायबिटीज़ के पेशेंट बेरीज भी खा सकते हैं। ब्लूबेरी में फ्लेवोनाइड्स, फाइबर, एंथोकाइनिन और अन्य दुर्लभ पोषक तत्व होते हैं जो टाइप टू डायबिटीज़ से हमारी रक्षा करते हैं। इसके अलावा एवोकाडो, खरबूजा, रेड ग्रेपफ्रूट को भी आप खा सकते हैं। सब्जी के तौर पर आप अपने डाइट में टमाटर को भी शामिल कर सकते हैं। इसमें कार्बोहाइड्रेट काफ़ी कम मात्रा में पाई जाती है और अन्य प्रकार के पोषक तत्व जैसे विटामिन सी और विटामिन ए और अनेक हार्ट हेल्दी एंटीऑक्सीडेंट पाए जाते हैं। इसलिए टमाटर बेझिझक होकर खाएं। दोस्तों, अगली वीडियो डायबिटीज़ के पेशेंट के डाइट प्लान के बारे में बहुत जल्द आने वाली है। इस डाइट प्लान में सुबह के नाश्ते से लेकर रात के भोजन के बारे में बताऊंगा, जिसे अपनाकर आप एक हफ्ते के अंदर अपना शुगर लेवल को नियंत्रित कर लेंगे। इसलिए चैनल को सब्सक्राइब कर घंटी को दबा दीजिए ताकि जैसे ही मेरी नई वीडियो आए आपको तुरंत नोटिफिकेशन मिल जाए। वीडियो पसंद आया है तो लाइक करके कमेंट ज़रूर कीजिएगा। अभी के लिए इतना ही, जल्द मिलता हूँ एक नए वीडियो के साथ। जय हिंद, वंदे मातरम।